आजे आपड़े दोरंदस नो अडर्मो पाठ मुक्तानी मुक्तानी इबनवनो छे अदला के मोती वनी माला अवे मोती वनी माला अदला कोई साचा मोती नी माला नी वात न थी पर संस्कृत नी अंदर जे सुभास्ची तो आप्पाम आवेला होई ये बदा मोती ओ समान छे एनी अंदर घणा बदा सुन्दर मोती जेवा विचारो छे ये आपने आपेला होई तो एवा विचारो छे येन समझेवा माटे मोती ओनी माला थोरण दस्नी अंदर पाठे पु उक्तानी मुक्तानी एकले मोती वनी माळा संस्कुरु साहीत्यमा प्रहली काओ उखाना कूट उलोको अटले के कूट प्रश्णो चैनी अंदर आपने तर्क लगावो पड़े अंतरालाप एक बीजाना अंतर अंतरालाप पले पेलो अंतरो और बीजा अंतरा द्वारा यहां प्रश्णो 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 आवे छें तर्यकी वड़ी समास फेर करीने तो उन्वाई फेर करीने द्वीविध ये टले बेए प्रकारती अर्थ घटन करीने चमत कृती सर्जवामा आवे छे आ प्रकार ना मुक्त कोनी रचना सलंग एक ग्रंत तरीके थै नोती परन्तु आवा मुक्त कोनो तो कालान तरे जुदा जुदा प्रदेशों मा विद्वान कवी ओद्वारा अच्वामा आवेली छे वली त्यामनो संग्र भिन्न भिन्न ग्रन्थों मा ततो रयो छे वर्तमान मा आवा मुक्त कोनो संग्र करीने तेने सुभाशित रत्न भांडागार तरीखे प्रकाशित करवामा आयवाचे संस्कृत नी अंदर सुभाशित रत्न भांडागार नामनो जो गरंत चे यह अटलो मोटो चे अनेमा अनेक प्रकारना सरस सुभाशित आपपामा आयवाचे जेनी अंदर अटलू बदू ग्ण्यान छे के मानस्चे इसुभाशित रत्न भांडार करवाचे तेमाथी गणू बदू जीवन नी समझ छे येने प्राप्त थाए छे प्रस्तूत पाठमा विवीत प्रकारे विवीत प्रकारनी चमत क्रुतियो सर्ज्ता आट पद्योनो संग्र करवामा आयवचे आवी स्चमत क्रुती मात्र मनोरंजन माटे जोयचे ते उनति शाब्दीक रिते औने आर्थिक रिते चमत क्रुती सर्जता आ पद्योमा महन्विय जीवन ने उत्तम बनावा माटे ना उपायो पन उपदेश आप्पा मावेलो छे आ उपदेश मुझब जीवन जीवी ने मान सर्वत्र सफलता प्राप्त करी शके छे औने पोताना जीवन ने सुखी बनावी शके छे तो विद्यार्थी मित्रो आ सुभाशितो निवात आपड़ा जोईए तो एमा पेलू एक्थी पात सुभाशितो आपड़ा जोवाना छे पेलू सुबाशित छे आपड़े जोये आनु भाशांतर परिक्षानी अंदर पुछाए तो तमारे आरितनु भाशांतर पन लखवानु छे बरबर पिनाक भणी बालेंदु वस्म बंदाकिनी युक्ता पवर्ग रचिता मूर्ती पवर्ग प्रदास्तु वह तो आ स्लोक नी अंदर पिनाक नामनु धनुष्य जेना हाथ माँ चे एवा आ बद्धा शब्द चे बहुरी समास चे फणी अरलेके जेनी पासे नाग चे एवा जेनी पासे फेन वाला शर्पो चे एवा बालेंदु जेना जेनी पासे बालेंदु अटले के बाल चंद्र चे इंदु अटले चंद्र बाल अटले बाल जेवो चंद्र एनने बालेंदु के एवा अटले बालक जेवो चंद्र चे जे भस्मने धार्ण करे चे आने मंदाकि गंग थी युक्त छे एवा पवर्ग रजीता परग थी रचाएला मूर्ती इर पवर्ग प्रदास्तु व व अटले तमारू आवी मूर्ती छे छे एव अटले तमारू प्रदास्तु अटले कयान करनारी थाए बराबर तो आवी पाचे वस्तु जेनी साथे वोई एवी पवर रग्धी रचाहेली आ मुर्ती कई है शे आवो प्रश्ण तमने अईया उखाना तरीके आशलोग आपेलो छे के जेना आत्मा पिनाक नामनु दनुष्य चे जेना गळामा फणी वाळा सापो चे जेना माथा उपर बाल चंद्र चे जेना शरीर उपर भस्म चे अने जेना माथा उपर मंदा किनीले गंगाथी युक्त चे एवो पवर गती रचाहेली मुर्ती तमारू कल्यान करो तो हवेतम थोड़ोग आईडी आवी गियो शके शेनी वाद सर करें छे तो आवा जे मुर्ती शी कोनी होई शके तो भगवान शीव नी आ मुर्ती होई शके भगवान महादेव नी आवी मुर्ती होई शके अटला मट्या या पिनाक फणी बालेंदु भस्म मंदाकी निती युक्त यमगिदू छे विज्यारती मित्रो भगवान शीव नात्मा पिनाक नामनु दनुष्य चे फणी चेना गलाम फेन धारी सापो छे चेना माथा उपर बाल चंद्र चे अने भस्म शरीर उपरे भस्म च अपड़े चे अने मंदाकी नी युक्ता मंदाकी नी लगंगा चेना माथा उपर थी वहे चे एवा पोग वर्ग थी रचायली पोवर्ग अवे आ पोवर्ग शीओं छे तो के पो फो बो भनमो आ बदा हुँ उष्ट प्रकार ना व्यंजनों चे एने पोवर्ग केवाई आ आ व्यंजनों आयां पोवर्ग ना लईने कविये एक उखानू बनाये उचे के जेनी अंदर पोवर्ग थी रचायली आ मूर्ती तमारू कल्यान करों तो फरी एक वर भाषा अंदर करिनला उचु के पिनाक जेना आत पिनाक फणी फेन बाल चंद्र भस्मान मंदाकी नी थी युक्त एवी पवर्ग थी रचायली मूर्ती तमारू कल्यान करों पची विजो स्लोक छे भगवन कीमुपा देयं गुरू वचनं हेयं अपी चकीम कारियं को गुरू अधी तत्वं शिष्य हितो जते सततं अटला चार पंक तिया पहली छे तो पहलू छे ये भगवन बोधन वाचक विबक्ती छे ये भगवन कीम ऊपादेयं शू उपादवा लायक छे किम ऊपादवा लायक छे ।िया को गुरू अधी तत्वं अन क्या गुरुनी पासे तत्व ज्ञान छे शिष्यो हीता यो द्यतह स्वततम अन हमेशा शिष्यना हीतमा विचार नारा छे तो गुरु केवा होवा जोई एनी ये वेख्या पी छे तो के आ उपाडवा लायक वस्तु कई छे तो के गुरुनू वचन छोड़ी देवा लायक वस्तु हूँ छे हीन कारियो हीन कारियो छे हमेशा छोड़ी देवा जोई हेयम कारियम के हमेशा छोड़ी देवा लायक कारियों छोड़ी देवा जोए पचि को गुरु अधिस्तत्वम तो तत्व ज्यान्थी भरेला जे होई येज हमेशा गुरु कहवाई अने शिष्यो ता जज्य सतता महमेशा शिष्यना हीत नी विचार करे येज साचो गुरु छे फर येखवार हे भगवन शुम उपाडवा लायक छे तो गुरु नुवचन शुम छोड़ी देवा लायक छे तो हीन कारियों गुरु केवा होवा जोए तो के तत्व ज्यान्ना अने शिष्यना हीत ने हमेशा सतत विचार नार साचा गुरु छे त्रण प्रश्णो बुचाचन त्रणे प्रश्णो ना जवाबाईपा छे शुम उपाडवा लायक छे तो गुरु नुवचन शुम छोड़ी देवा लायक छे तो के हीन कारियों गुरु केवा होवा अने शिष्यना हीत मा सतत विचार नार गुरु हमेशा होवा छोईए तो अवी रित्न नुवचन तर छे चार पछे अप्पूर्वो अयम मयाद रष्टह कांत कमल लो चने शो अंतरयो विजजानाती सविद्वान संचय आयक उखानू आईपू छाया कविए एम गिदू छे के जेमा अप्पूर्वो मयाद रष्ट मे पहले तीज कमल जेवी आखो वाला एवा तारा पती ने जोयो छे अपूर्वो अयमया मतले अमे अपूर्व पहला कदीन जोयो एवो अमे तारा कमल जेवी आखो वाला पती ने जोयो छे शो अंतर विज जानाती तो तेनी अंदर शो वच्चे आवे छे अने विज जानाती से विदवान जे तेने जानी जाई छे ते विदवान छे जेनी अंदर ओ अने शो नी वच्चे को आवे छे एवा ये जेने जानी जाई छे ते ज विदवान छे अपूर्व एवा मे तारा कमल जेवी आखो वाला पतीने जोयो छे कि जेनी अंदर श वच्ची आवे छे जे तेने जानी ले छे ते विद्वान छे यमाँ संका नती तो आवो कौन छे तो कि अशोक अशोक नामनो पती छे जे कदी पोतानी पतनी ने शोक आपत्यो नथी दूख आपतो नथी अटले केछे के जे कदी पन न जोयोवई एवो में तारा कमल जेवी आखो वाला पती ने जोयोचे के जेनी अंदर अ पूर्वे छे श वच्चे छे अन्ने का छे इंते छे जे तेने जाने चे एज विद्वान छे तो पहला कदी पन न जोयोवई एवो तमल जेवी आखो वालो तारा पती ने में जोयोचे जेमा अ पूर्वे छे श वच्चे छे अन्ने का छे लेचे एवा विद्वान जे ते जाने ले चे ते ज करेखर विद्वान छे एमा शंका नती अटले के अशोक आखो नामूं बने छे अशोक तो जो पूर्व मां अले वानो शोँ अंतर मां शोँ ले वानो अने कमल लोच चन माथी कले वानों आखो शब्द बनी जाएशे अशोक ब्राबर पसी चोथो चे एनी अंदर पन सुन्दर वाद चे सस्त्रम न खलू करताविय मिते ही पित्रा नियो जिता पिताये आदेश आपो के हे पुत्र तारे कोई सस्त्र चे एनो उपयोग करवो नै एने उगाम्वू नै तदेव सस्त्रम पुत्रम चतापन पुत्रे सस्त्रनो उपयोग कर्यो पितूर आग्णान लंगी ताँ चतापन पितानी आग्णानो उलंगन कर्यो नै जो पिता ये तो पुत्र ने वादे शाइपो छे के तमार सस्त्र उपाडवा नई अन्य चता उपाडवा चता पन पुत्र छे इपिता ना आग्णानू उलंगन करतो न थी तो आवके वी रिते बनी शके तो आहिया ये पुत्र ये एक नेल कटर लिदू छे जहने आपडे संस्कुरूत मा नेलकटर ने नरणी क्यावाई छे तो यहने हम कितू के सस्त्र कोईपन प्रकार नू उपाड़तो नहीं यहने पुत्र यह नेलकटर उपाड़ू जहना तियने नक काई प्या तो सस्त्र उपाड़ू पण यहने एवु सस्त्र नती उपाड़ू, जती करीने पितानी आग्णानों उलंगन थाई, तो एवु क्यु अस्त्र उपाड़ू, तो के नर्णी, यहले के एक नेल कटर चेई उपाड़ू, तो किदू छे के सस्त्र खर्यकर पिताये आदेश आई पो, के यह पुत्र तु सस्त्र खर्यकर उपाड़िश नई, चता पुत्र यह पुत्र ने उपाड़ू, अत्वा उप्योग करियो, चता पितानी आग्णानों उलंगन थाई नई, तो आख्यवी वस्तु एणे वापरी इशे, तो के नर्णी, यहले के नेल कटर नों एणे उप्योग करियो, छे, फर्यकर जोईये, पिता ये पुत्र ने आग्णानों उलंगन करियो, नई, व्रुक्षा आग्रे फलं द्रष्ट, फल आग्रे व्रुक्षम एवच, पकारादी सकारांधम, यो जाना आती सपंडित, एटले शूं, व्रुक्षनी आगल फल छे, औने फल नी आगल व्रुक्ष छे, अकार्थी शरू थाई छे, औने सकार्थी पूर्ण थाई छे, तेज जैने जानी ले छे, तेज पंडित छे, तो आवी वस्तु कई एचे विज्याति मित्रों के जेमा व्रुक्षनी आगल फ अथी शरू थाई चे अने सथी पूर्ण थाई चे इवी कई वस्तू छे के जे जानी ले चे ते पंडित समान चे तो एनो जवाब पढ़ू तमने कई दव चू के अनानस अनानस आ जने आपने पाइनेपल तरीके पढ़ उलखिये चिये तो अनानस नी आगल रूक्ष जिया हुँँँँ एनि आ च्वाटी ने ते अनानस छे इजी निकलेल हुँँँँँए और अने रूक्षिन नी पचीले फो ल नी आगल ना भागमा पण सुँँँँँँँँँँँ़? अनानस नो आकार जोई ऊँँँँँँँँँँँँ तो आगल पणे अ, न, न, स, अ, ती, शरू छ, अन, स, ती, पूरू छ, श, ज, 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 पंडित, ते, ज, ज, आन, ले, छे, ते, ज, पंडित, श,म,ान, छे, फरियेकवार, विद्यार्थी, मित्र, भाशांतर, ज, ज, वुरूप्ष, न, आगल, पुल, छे, देखाई छे, अन, फल, न, आ आत्मा पिनाग, फेन, बाल इंदु अत्वा बाल चंद्र फस्मन मंदाकी निले गंगाथी युक्त छे यवा पर्ग वर्ग थी रचायली मुर्ती तमार उकल्यान थाओ भगवन शू उपाडवा लायक छे गुरु वचन शू छोड़िदेवा लायक छे हीनकारियो कौन गुरु छे तत्व ज्ञान ने जाननार अने शिष्यना हीतमा सतत वीचार नारज गुरु छे पहला कदी पन तारा कमल जेवी आखवाड़ा पती ने जोयो नथी जेनो वच्चेनो अक्षर सो छे जे जानी ले छे तेज विद्वान छे यमा संचे नथी पिता आये पुत्राने आगिन्या आपी के सस्त्र खर्यकर उप्योग करूँ नई चता पन सस्त्र नो उप्योग पुत्रे कर्यो चता पिता नी आगिन्यान उलंगन कर्यू नई तो नरनी अटलेके नेल कटर उपाईडियू आई यां अशोक छे इत्रीजा स्लोक नो गुजराती था एनो उजवाब थाई छे अन्ये पही पाच मो श्लोक छे के व्रुक्ष नी आगल फल देखाई छे फल नी आगल व्रुक्ष देखाई छे अथी शरू थाई छे अन्ये जानी लेचे ते पंडित छे तो आजे आपड़ पाच स्लोक छे एनू भाशान्तर जोयू आप आचे पाच भाशान्तर न अनुवाद तमारे बे वकत रफबुक मा लखी पाका करवाना छे कानके आमा ती भाशान्तर बढ़नी परिक्षामा पुचाई शके उचे तो जाइपनगर काम्मा आपीश आजे आतलू राखिये आउजो नमस्ते